हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका SABKA EDUCATION में। और आज हम लोग पढ़ेंगे Vanadium Pentoxide। तो चलिए इसे समझने के लिए चलते हैं SABKA EDUCATION में। सो फ्रेंड्स, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो से लाभ मिलता रहे। तो चलिए समझते हैं कि Vanadium Pentoxide क्या होता है, V2O5। ये देखिए, इसमें पहला पॉइंट है, it can be prepared by heating ammonium metavanadate N H four V O three. ये प्रिपेयर्ड होता है हीटिंग के द्वारा जब अमोनियम मेटावेंडेट को हीट करते हैं। तो चलिए इसको रिएक्शन से समझते हैं। ये देखिए, इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर है two N H four V O three. जब इसको हीट करते हैं तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हुआ है V two O five plus two N H three plus H two O, और ये फॉर्मेशन हुआ है Vanadium Pentoxide का। तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं। ये देखिए दूसरा पॉइंट है, prepared by hydrolysis of V O C L three vanadium oxychloride. ये प्रिपेयर्ड होता है हाइड्रोलिसिस के द्वारा जब V O C L three vanadium oxychloride का हाइड्रोलिसिस होता है। ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर दो मोल है V O C L three plus three H two O. तो जब वेनेडियम ऑक्सीक्लोराइड को एच टू ओ के साथ हाइड्रोलिसिस करते हैं तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है V two O five plus six H C L. तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं। ये देखिए थर्ड पॉइंट है, it is yellowish red powder and undergoes reversible dissociation in the temperature range 700 to 1125 degree Celsius. ये एक येलोइश रेड पाउडर होता है एंड ये रिवर्सिबल डिसोसिएशन होता है 700 से 1125 डिग्री टेम्परेचर पर। चलिए इसको रिएक्शन से समझते हैं। ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर दो मोल है वी टू ओ फाइव और ये आप साइन देख सकते हैं इक्विलिब्रियम का है। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट भी बन सकता है एंड प्रोडक्ट से रिएक्टेंट भी बन सकता है। तो जब ये डिसोसिएशन होता है दो मोल वी टू ओ फाइव तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है दो mole V two O four plus O. ये देखिए फोर्थ पॉइंट है, when V two O five is reacted with C L two at elevated temperature V O C L three is obtained. जब वी टू ओ फाइव को रिएक्ट करते हैं सी एल टू के साथ एट एलिवेटेड टेम्परेचर पर तो V O C L three obtained होता है। चलिए इसको रिएक्शन से समझते हैं। ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर दो मोल है V two O five plus six C L two. तो जब वी टू ओ फाइव को रिएक्शन करते हैं सी एल टू के साथ तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है four mole V O C L three plus three O two. तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं। ये देखिए फिफ्थ पॉइंट है, when Cl2 is passed over mixture of V2O5 and carbon, VOCl3 is formed. जब Cl2 को पास करते हैं V2O5 and carbon के मिक्सचर से तो VOCl3 का फॉर्मेशन होता है। ये ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर है V2O5 plus तीन मोल कार्बन प्लस तीन मोल Cl2। तो जब रिएक्शन करते हैं वी टू ओ फाइव को तीन मोल कार्बन के साथ एंड पास करते हैं three mole C L two को, तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है दो mole V O C L three plus तीन मोल कार्बन मोनोऑक्साइड का। तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं। ये देखिए सिक्स पॉइंट है, when V two O five is reduced with potassium hypovanadium oxide V two O two is obtained. जब वी टू ओ फाइव रिड्यूस्ड होता है पोटेशियम के साथ तो हाइपोवेनेडियम ऑक्साइड ऑब्टेंड होता है। चलिए इसको रिएक्शन से समझते हैं। ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर है V two O five plus six K. तो जब V two O five six K के साथ रिड्यूस्ड होता है तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हुआ है V two O two plus three K two O. ये देखिए सेवन पॉइंट है, when V two O five is reduced by H two और S V two O three vanadium trioxide is obtained. जब वी टू ओ फाइव रिड्यूस्ड होता है एच टू और सल्फर के द्वारा तो V two O three vanadium trioxide obtained होता है। चलिए इसको रिएक्शन से समझते हैं। ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर है पहला reaction V two O five plus two H two. तो जब V two O five two H two के साथ रिड्यूस्ड होता है तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है V two O three plus two H two O. ये देखिए दूसरा रिएक्शन है V two O five plus sulphur. तो जब V two O five sulphur के साथ रिड्यूस्ड होता है तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है V two O three plus S O two.
ये देखिए एट पॉइंट है, when V two O five is heated with calcium metal V two O five get reduce to vanadium metal. जब V two O five heat होता है कैल्शियम मेटल के साथ तो V two O five reduced हो जाता है और देता है वेनेडियम मेटल। चलिए इसको रिएक्शन से समझते हैं। ये देखिए इस, ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर है V two O five plus five mole calcium. जब वी टू ओ फाइव को फाइव मोल कैल्शियम के साथ हीट करते हैं तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है five mole calcium oxide plus दो मोल वेनेडियम। तो अब चलिए इसे आगे समझते हैं।
ये देखिए नाइन पॉइंट है, when V two O five is reduced with S O two H two S और हाइड्रोजन हैलाइड और by fusion with oxalic acid vanadium tetroxide V two O four is obtained. जब वी टू ओ फाइव को रिड्यूस्ड करते हैं S O two H two S और हाइड्रोजन हैलाइड के साथ या और बाई फ्यूज़न के साथ ऑक्सैलिक एसिड को, तो vanadium tetroxide V two O four obtained होता है। ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर पहला रिएक्शन है V two O five plus S O two. तो जब वी टू ओ फाइव को रिएक्शन करते हैं एस ओ टू के साथ तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है V two O four plus S O three. ये देखिए दूसरा रिएक्शन है, जब वी टू ओ फाइव को एच टू एस के साथ रिएक्शन करते हैं तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है V two O four plus H two O plus S. ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर है V two O five plus two H X. तो जब वी टू ओ फाइव को रिएक्शन करते हैं दो मोल हाइड्रोजन हेलाइड के साथ तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है V two O four plus H two O plus X two.
ये देखिए टेन पॉइंट है, V two O five dissolve in H C L to give salts like vanadyl four oxychloride V O C L two और वी सी एल फाइव। जब V two O five dissolve होता है एच सी एल में तो ये देता है salts like vanadyl four oxychloride, V O C L two और वी सी एल फाइव। चलिए इसको रिएक्शन से समझते हैं। ये देखिए इसका रिएक्शन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर है पहला reaction V two O five plus six mole H C L. तो जब V two O five six mole H C L में डिज़ोल्व होता है तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है दो mole V O C L two plus three H two O plus C L two. ये देखिए दूसरा रिएक्शन है, जब V two O five ten mole H C L में डिज़ोल्व होता है तो इसका प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कुछ इस तरह से होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है दो mole V C L five plus five H two O. तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, सभी के लिए थैंक यू.